आज मैं आप लोगों को अनोखा वरदान कहानी सुनाने जा रही हूँ। अमर सिंह नाम का एक राजा था। वह अपनी प्रजा का बहुत ध्यान रखता था। एक बार वह तूफानी रात में घोड़े पर सवार होकर एक पतली रास्ते से जा रहा था। राजा अपना भेष बदले हुए थे। मामूली कपड़े पहनकर साधारण जनता के बीच जाकर उनके हालचाल का पता लगाना उसका नियम था। एक रात राजा भेष बदलकर जा रहा था, तभी वर्षा होने लगी। कुछ ही देर में वह राजा बिल्कुल भीग गया, परंतु उसे इसकी चिंता नहीं थी। उसे अंधेरे की भी परवाह नहीं था। वह धीमे धीमे लेकिन सावधानी से चल रहा था। उसके घोड़े का पीछा करते हुए डाकू भी चुपके चुपके चले जा रहे थे। डाकू राजा के शानदार घोड़े पर हाथ साफ करना चाहता था। अचानक डाकुओं ने राजा को घेर लिया। राजा एक बार तो सकते में आ गया, मगर वह घबराया नहीं। वह बच निकलने की तरकीब सोच ही रहा था कि उसके घोड़े का खुर सड़क से के गड्ढे में फंस गया। डाकू अभी राजा पर लपकने ही वाले थे कि एक ओर से छह नौजवान वहाँ आ पहुँचे। उन्होंने देखा कि एक आदमी मुसीबत में है। उन छह नौजवानों ने डाकुओं पर हमला किया।
पीछे से अचानक हमला हुआ तो डाकुओं का ध्यान बट गया और इस प्रकार राजा बच निकला। राजा जहाँ भी भेष बदल कर जाता था, उनके पीछे पीछे कुछ दूरी पर उनके चुने हुए अंगरक्षक भी रहते थे। थोड़ी देर बाद राजा के अंगरक्षकों का दल भी आ पहुँचा। उन्होंने सभी डाकुओं को बंदी बना लिया। राजा उन नवयुवकों से बड़ा पसंद प्रसन्न था, क्योंकि बिना यह जाने कि वह राजा है, उन्होंने डाकुओं से उसकी रक्षा की थी। राजा ने उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद दिया और कहा कि वे
तुम लोग मेरे साथ महल तक चलो।
भोर होने पर रात की घटना की समाचार सब जगह फैल गया। सारी प्रजा खुश थी कि डाकुओं उनके राजा का बाल बांका न कर सके। राज्य परिवार के लोगों, मंत्रियों, दरबारियों और सारी जनता ने नवयुवकों के साहस की प्रशंसा की। अगले दिन दरबार में इन नौजवानों को राजा ने राजा के सामने लाया गया। राजा ने अपने सिंहासन से उतरकर उन्हें गले से लगाया और मनचाहा पुरस्कार मांगने को कहा। राजा ने नौजवानों से कहा,
आप लोगों को जो भी चाहिए बारी बारी से मांगो। अगर मेरे बस के बाहर न हुआ तो मैं इसी समय आपकी कोई भी इच्छा पूरी कर दूँगा।
उन छहों में से जो सबसे बड़ा था, राजा ने पहले उसी से पूछा।
एक पल के लिए उसने सोचा और फिर कहा,
महाराज, बहुत दिनों से मेरी लालसा थी कि मेरे पास आराम से रहने के लिए एक घर हो। मुझे बस एक अच्छा सा मकान चाहिए, वो मुझे हो सके तो दे दीजिए।
राजा ने उसी समय उस नौजवानों जवान के लिए एक आलीशान भवन बनवाने की आज्ञा दे दी। अब दूसरी नौजवानों की बारी थी। वह अपने पद में तरक्की चाहता था। राजा ने उसे राज्य दरबारी नियुक्त कर दिया और इस तरह उसकी इच्छा भी पूरी की गई। अब राजा ने तीसरा युवक को बुलवाए। तब तीसरे युवक ने कहा,
सरकार, मेरे गाँव के लोग हर सप्ताह नगर में सब्जी यानी तरकारी बेचने आते हैं। गाँव और शहर के बीच कोई अच्छी सड़क नहीं है, इसीलिए उन्हें बड़ा कष्ट होता है, खासकर बरसात में। मेरी विनती है कि एक अच्छी सड़क बनवा दी जाए ताकि उनका कष्ट दूर हो जाएगा।
अब राजा उसका बात सुनकर कहा, ठीक है। राजा ने उसी समय सड़क और पुलों का निर्माण कराने वाले मंत्री को हुक्म दिया कि फौरन
फ़ौरन सड़क बनाने का कार्य शुरू किया जाए।
जब चौथे नौजवान से उसकी इच्छा पूछी गई तो वह शर्माते हुए बोला,
महाराज, आप मेरे पिता समान हैं। मैं एक सुंदर पत्नी चाहता हूँ।
राजा के विदूषक की एक सुंदर कन्या थी। राजा ने विदूषक से पूछा, खुशी से उस नौजवानों से अपना बेटी के शादी करके वो अपना दामाद बनाना स्वीकार कर लिया। अब राजा पांचवें नौजवान से पूछा। पांचवें नौजवान ने राजा से धन मांगा। राजा ने उसी समय बोरों में सोना भरकर उसे दे देने का आदेश दे दिया। अब राजा छठे नौजवानों से पूछा। अब छठे नौजवानों ने राजा से कहा,
महाराज, मेरी बस यही इच्छा है कि जब तक मैं और आप जीवित रहें, वर्ष में एक दिन आप मेरे यहाँ अतिथि बनकर आएँ।
इस अनोखी इच्छा को सुनकर सब हैरान रह गया। बहुत से लोगों ने तो नौ, इस उस नौजवान को मूर्ख ही समझा। स्वयं राजा को भी यह बात अजीब सी लगी कि नौजवान अपने लिए कुछ मांगने के बजाय उसी को अतिथि बनाना चाहता है। लेकिन राजा उसे तो शुरू में ही कह दिया था कि जब तक उसके बस में होगा होगा वह उनकी इच्छा पूरी करेंगे।
बस फिर क्या था, वर्ष में एक दिन और एक रात उसने उस नवयुवक का अतिथि बनना स्वीकार कर लिया।
अब राज्य सरकार के विभिन्न विभागों की ज़िम्मेदारी हो गई कि राजा जब नौजवान के घर जाएँ तो उनके दौरे की ठीक का ठीक ठीक प्रबंध होना चाहिए।
न राजा को किसी प्रकार का कष्ट हो और न उनके सेवकों को और न घोड़ों को। बढ़िया सड़क बनना बनाना जरूरी था ताकि राजा का रथ आसानी से जा सके।
फिर यह प्रश्न उठा कि राजा एक छोटे से मकान में दिन और रात कैसे काटेंगे? कहाँ उठेंगे, कहाँ बैठेंगे, कहाँ खाएँगे और कहाँ पिएँगे और कहाँ सोएँगे? अतः राजसी ही ठाट बाट के लायक एक महल खड़ा करवाया गया। लेकिन नौजवान अपनी मामूली सी आद आमदनी में इतनी इतने बड़े महल की देखरेख का खर्च कैसे चलाएगा? वह कैसे राजा और उनके संगी साथियों की देखभाल करेगा? इसके लिए उस नौजवानों को बहुत सारा धन दिया गया। सरकारी खर्च पर उसे नौकर चाकर भी दिया गया। पुरानी चली आ रही थी प्रथा के अनुसार राजा किसी राज दरबारी का ही अतिथि बन सकता था। इसीलिए उस नवयुवक को राज दरबारी की पदवी भी देनी पड़ी। अब तो उस नौजवानों को उतना ही सम्मान होने लगा कि जितना किसी राजकुमार का होता था। अभी एक और बात बाकी थी। जिस घर में राजा अतिथि बनकर ठहरेगा, उसकी गृहिणी को राजा के मिजाज और पसंद का पता होना चाहिए। इस बात की जानकारी राजकुमारी से अधिक और किसे हो सकती थी। अब शीघ्र ही नवयुवक से राजकुमारी के विवाह की तैयारियाँ की जाने लगी। इस तरह केवल एक वरदान मांगकर उस चतुर नौजवान ने वह सब कुछ एक साथ पा लिया जो पाँचों ने अलग अलग मांगा था।
अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें।